नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा दर्शन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा दर्शन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा तुमने तारे लाखों ब्राणी ये संतों की वानी है तेरी छवी पर मेरे बगवन ये दुनिया दीवानी है भाव से तेरी पूजा रचाओं जीवन में मंगल होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा सुर्णर मोनीवर जिनके चरण में निश्दिन शीष जुकाते हैं जो गाते हैं रभु की महीमा वो सब कुछ पा जाते हैं अपने कश्ट मिटाने को तेरे चरणों में बंदन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा मन की मुरादे लेकर स्वामी तेरे चरण में आते हैं हम है बालक तेरी चरण में तेरे ही गुण गाते हैं भव से पार उतरने को तेरे गीतों का संगम होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा ऐसी दया कर देना दाता निश्छल गुजरे ये जीवन रंग लगे नहीं कपट जोट का धोपावन मेरा तनमन सेवा में तेरे ओ मेरे स्वामी भक्ति भाव अरपन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा सत कर्मों को करते रहे हम सच की राह दिखा देना विचलित यदी मन हो जाए तो पाप से हमें बचा लेना अंत समय जब आये तो ब्रभु दाव मुक्त दरपन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा हरी नाम नहीं हरी नाम नहीं, तो जीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या अम्रित है हरी नाम जगत में अम्रित है हरी नाम जगत में इसे छोड़ विशे विश पीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या काल सदा अपने रस डोले ना जाने कब सिर चड़ बोले काल सदा अपने रस डोले ना जाने कब सिर चड़ बोले हरी का नाम जपो निश दिन तुम हरी का नाम जपो निश दिन इसमें अब बरस नहीं ना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या हरी नाम जपो नहीं तो जीना क्या तीरत है हरी नाम हमारा फिर क्यों फिरता मारा मारा तीरत है हरी नाम हमारा फिर क्यों फिरता मारा फिर क्यों फिरता मारा अंत समय हरी नाम नावे तो काशी और मदीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या तो आभूशन से अंग सजावे रसना पर हरिनाम नयावे आभूशन से अंग सजावे रसना पर हरिनाम नयावे देह पड़ी रह जाए यही पे फिर कुंडल और नगी ना क्या हरी नाम नहीं तो जी ना क्या हरी नाम नहीं तो जी ना क्या हरी नाम नहीं तो जी ना क्या लप्ष मिपती जै लप्ष मिपती स्रिष्टी के पालन करता करुणा मैं क्रिपानिधान की स्रिष्टी के पालन करता करुणा मैं क्रिपानिधान की जै विष्णू भगवान की स्रिष्टी के पालन करता करुणा मैं क्रिपानिधान की जै विष्णू भगवान की सबके संकट दूर करे ओम जै जगदिश हरे प्रिथ्वी की रक्षा के लिए प्रभुनेवा राह अवतार लिया अतिबल शाली हिरन्याक्ष का पल भर में संहार किया प्रिथ्वी की रक्षा के लिए प्रभुनेवा राह अवतार लिया अतिबल शाली हिरन्याक्ष का पल भर में संहार किया खूज के प्रिथ्वी को जब लाए देव अंबर से फूल बरसाए जीवन सफल हो जाए ऐसी महिमा है गुणगान की जीवन सफल हो जाए ऐसी महिमा है गुणगान की जै विष्णू भगवान की सबके संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे जब बढ़ात्या चार कंस का कृष्ण रूप में प्रभु आए कंस कुमार के कृष्ण जी सबको प्रेम की भाशा सिखिलाए जब बढ़ात्या चार कंस का कृष्ण रूप में प्रभु आए कंस कुमार के कृष्ण जी सबको प्रेम की भाशा सिखिलाए काल ने महाभारत करवाया कृष्ण ने धर्मद्वजा लहराया जानते हैं सब लोग ये बाते सारी वेद पुरान की जै विश्ण भगवान की जै जै विश्ण भगवान की सबके संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे सबके संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे धर्ती का संताप मिटाने रामजी का अवतार लिये राक्षस राज रावण को मार के संतों का अवतार लिये राम प्रभु मर्यादा सिखलाए सबके दिल में राम समाए बचन निभाने को श्री रामजी बाजी लगाए जान की बचन निभाने को श्री रामजी बाजी लगाए जान की जै विश्णु भगवान की जै विश्णु भगवान की सबके संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे चब के संपट दूर करे ओंजे जगदीश हरे नरसिंग रूप की ये धारण प्रभु भक्त की जान बचाने को भक्तों के प्रतिपालक है प्रभु दिखा दिये ये जमाने को नरसिंग रूप की ये धारण प्रभु भक्त की जान बचाने को भक्तों के प्रतिपालक है प्रभु दिखा दिये ये जमाने को प्रभु जी हिरन कशप को मारे परम भक्त प्रहेलाद को बारे प्रभुजी हिरण कशप को मारे परमभत पहलाद को वारे बात निराली मेरे प्रभु के आनवान और शान की जै विष्णु भगवान की जै विष्णु भगवान की सबके संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे सबके संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे बोल हरी बोल हरी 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 बोल केशब माधब हरी हरी बोल केशब माधब हरी हरी बोल बोल हरी बोल हरी हरी बोल केशब माधब हरी हरी बोल केशब माधब हरी हरी बोल केशब माधब हरी बोल करे बोल क्रस्था व्यूर ऐख़ नाम हरी का है शुबकारी नाम का पीले अमरित खो केशब मादव अरी हरी बो मुकुंद मादव अरी हरी बो मुकुंद मादव अरी हरी बो केशब माधब हरी हरी भो केशब माधब हरी हरी भो नलमा वजे मनेज़ सूर और तुलसी नाम ने तारे सूर और तुलसी नाम ने तारे केशब माधब हरी हरी भो मुकुंद माधब हरी हरी भो केशब माधब हरी हरी भो केशब माधब हरी हरी भो केशब माधब हरी हरी भो कर दो कर दो नाम का चंदन तिलक लगा ले द्वार तु अपने मन के खोर केशब मादव अरी हरी बोर केशब मादव अरी हरी बोर मुकुंद मादव अरी हरी बोर मुकुंद मादव अरी हरी बोर श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओम नमो भगवत वासु देवा ओम नमो भगवत वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 ओम्नमो भग्वति वासु देवाई श्रीमन नारायन नारायन भज्मन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओम्नमो भग्वति वासु देवाई ओम्नमो भग्वति वासु देवाई ओम्नमो भग्वति वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओम्नमो भग्वति वासु देवाई ओम्नमो भग्वति वासु देवाई ओम्नमो भग्वति वासु देवाई ओम्नमो भग्वति वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 भज्मन नारायन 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 श्रीमन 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 नारायन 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 ओमनमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 ओम नमो भगवत देवासु देवाई ओम नमो भगवत देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 ओम नमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 ओम नमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 ओम भगवति वासु देवाई ओम्नमो भग्वति वासु देवाई ओम्नमो भग्वति वासु देवाई ओम्नमो भग्वति वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 भज्मन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 ओम नमो भगवति वासु देवाई ओम नमो भगवति वासु देवाई ओम नमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन ओम नमो भगवति वासु देवाई ओम नमो भगवत दिवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवते वासु देवाई ओमनमो भगवते वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवत देवासु देवार ओमनमो भगवत देवार ओमनमो भगवत देवार ओमनमो भगवत देवार श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन भजमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवत देवासु देवार ओमनमो भगवत देवार ओमनमो भगवत देवार ओमनमो भगवत देवार श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 भज्मन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवतेवासु देवाई ओमनमो भगवतेवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 भज्मन नारायन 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 भज्मन नारायन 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 ओमनमो भगवतेवासु देवाई ओमनमो भगवतेवासु देवाई ओमनमो भगवतेवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 ओमनमो भगवतेवासु देवाई ओमनमो भगवतेवासु देवाई ओमनमो भगवतेवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 श्रीमन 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 नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन हरी नाम की माला जपले पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं अंतर घट मन को मथले अंतर घट मन को मथले पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं हरी नाम की माला जपले पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं मुझे Holz की खबर नहीं गोमा आरायन की खबर नहीं पल की खबर नाम बिना ये तेरा जीवन अधोरा है घाटा सत संग बिना होता नहीं पूरा है नाम बिना ये तेरा जीवन अधोरा है घाटा सत संग बिना होता नहीं पूरा है तेरी बीति उमरिया सारी पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं रिष्टेदार सारे यहां मतलब के यार हैं मतलब के यार है क्यों मू लगाना ये तो जुटा सनसार है रिष्टेदार सारे यहां मतलब के यार है प्रभु नाम से प्रीत लगा ले पल की खबर नहीं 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 पर उपकार करे जो सच्चा इनसान है नाम पिया लाज इसने पिया वो महान है पिया वो महान है पर उपकार करे जो उसकी सत्गुरु करे रखवाली पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं कितना प्यारा तन ये तेरा प्रभु ने बनाया है प्रभु ने बनाया है माया धन सुख में तुने नाम को बुलाया है कितना प्यारा तन ये तेरा प्रभु ने बनाया है माया धन सुख में तुने नाम को बुलाया है गुरु शरण अभूल सुधारी पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं कितना प्रण प्रण ये तेरी कर्म कांड सारे बिना नाम के विकार है सेवा व्रक्त सुमिरन प्रभू मिलन के द्वार है कर्म कांड सारे बिना नाम के विकार है सेवा व्रक्त सुमिरन प्रभू मिलन के द्वार है हरी नाम को तू अपना ले पल की खबर नहीं हरी नाम की माला जपले पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं ओम नमो भग्वते वासु देवाय ओम नमो भग्वते वासु देवाय प्रिय भक्त जनों अपनी भक्त जनों के संकत खबर में जूर क्रेए ओम जए जग दीश हरे पलन करता भगवान विश्नु जो इस स्रिष्टरि के पलन करता है अपनी भक्तों की सदापकार सुनते हैं सदैव उनके सारे विगडे काम बनाते है और संकट के एक शण में जब भी कोई भक्त भक्त परायन विश्नु भगवान को पुकारता है तो एक शण मात्र का विलंब की ये बिना भी दोड़े चलकर आते हैं और अपने भक्त को संकट से उबारते हैं तो आईए भक्त जनों गज और ग्रहा की इस पावन कथा को सुनते हैं जिसमें आप देखेंगे कि कैसे भक्त ने एक बार भुकारा और भगवान दोड़े चले आए करू मैं विष्णों का गुणगान करू मैं विष्णों का गुणगान जब भक्तों पे संकट आया दूर किये भगवान करू मैं विष्णों का गुणगान करू मैं विष्णों का गुणगान एक गज राज था सुन्दर वो रहता परवत उपर प्रेम करते थे जिससे सभी जंगल के जानवर जुन्ड के बीच में चलता मस्ति में जुमता रहता विष्णों का परमभक्त वो सदाना रायन कहता जंगल के सारे जीवों का करता था समान करू मैं विष्णों का गुणगान करू मैं विष्णों का गुणगान करू मैं विष्णों का गुणगान वो भोला भाला गजराज भगवान विष्णों का परमभक्त था दिन में खेलता खाता मस्त रहता और सुभा शाओ आठो याम भगवान को याद करता रहता था भगवान विष्णों को वो अपने पिता के समान मानता था एक दिन वो भोला भाला गजराज अपने दोस्तों के साथ एक सुन्दर से सरोवर के नजदीक जा पहुंचा और सभी साथियों के साथ उस सरोवर में उतर कर पानी पानी खेलने लगा वो सब अपनी सूंड में पानी भरते और एक दूसरे पर फेक कर बड़े ही मजे से खेल रहे थे जुन्ड के सारे हाथि एक दूजे के साथि खेल रहे पानी पानी शाम थी बड़े सुहानी सुंड में पानी लेके एक दूजे पे फेके ग्राह ने गज के पाव को घसीटा मुह में लेके गज का पाव जब ग्राह ने पकड़ा पूए सभी परिशान करू मैं विश्णों का गुलगान करू मैं विश्णों का गुलगान करू मैं विश्णों का गुलगान एक बड़ा ही सुंदर गंधर्व जो देवल रिशी के श्राप से तालाब में मगरमच बन गया था वो मगरमच गजराज का पैर पकड़ लेता है और पैर पकड़ कर गहरे पानी में खीचने लगता है जिसे देखकर हाथियों का जुन्ड परिशान हो जाता है मगर चुकि पानी बहुत गहरा होता है इस वजह से चाहकर भी कोई गज की मदद नहीं कर पाता है ग्रह और गज के बीच घमासान लड़ाई होती है मगर ग्रह गज का पैर छोड़ने का नाम नहीं लेता वो बल पूर्वक गज को पानी के अंदर खीचता है और गज का आत्म विश्वास और बल धीरे धीरे जब जवाब देने लगता है तो वो हरी को पुकारता है और क्या कहता है ग्राह ने जोर लगाया पाउ में दात गड़ाया हाथी के बहते लहू को वो पी कर प्यास बुझाया ग्राह और गज के बीच में युध हुआ बड़ा भयंकर पी के गज राज के कून को ग्राह बन गया ताकतवर श्री हरी को तब गज ने पुकारा श्री हरी को तब गज ने पुकारा संकट में थे प्रान करू मैं विष्णों का गुलगान करू मैं विष्णों का गुलगान करू मैं विष्णों का गुलगान प्रिय भक्तों ग्राह और गज के बीच बहुत ही भीशन लडाई होती है और ये लडाई छे महीने तक चलती है ग्राह दिनों दिन गज का खून पीकर ताकतवर होता जाता है और खून बहने से गज राज कमजोर होता जाता है अन्त में गज राज को जब ऐसा महसूस होने लगा कि वो इस युद्ध को नहीं जीत पाएगा और वो मारा ही जाएगा तो वो भक्त वतसल भगवान विश्णु को करूना भाव से पुकारता है और क्या कहता है आए सुनते है प्राण संकट में पाकर गज ने विश्णु को पुकारा विश्णु जी दोडे आए चक्र से ग्राह को मारा ग्राह गंधर्व बन गया हरी की शरण में आया हरी को पिछले जनम की वो सारी बात बताया दोनों को वे कुंठ मिले विश्णु ने दिया वरदान करू मैं विश्णु का गुलगान करू मैं विश्णु का गुलगान करू मैं विश्णु का गुलगान प्रिये भक्त जनम भक्त वत्सल भगवान भक्त के मन की बात जानते हैं और भला भक्त जब संकट में हो और भगवान को पुकारे तो भगवान कैसे नहीं आते और इस कथा के लेखक पंडित संजय तेवारी जी कहते हैं अपने भक्त जनों के संकट किषण में दूर करें ओं जै जगदीश हरे अब सौप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है जीत तुम्हारे हाथों में और हर तुम्हारे हाथों में है जीत तुम्हारे हाथों में और हर तुम्हारे हाथों में जीत तुम्हारे हाथों में जीत तुम्हारे हाथों में जीत तुम्हारे हाथों में जीत तुम्हारे हाथों में अर पन कर दू दुनिया भर का सब प्यार तुम्हारे हाथों में सब सौप दिया इस जीत तुम्हारे हाथों में यदि मानश का मुझे जनम मिले तेरे चरणों का दास बनू तेरे चरणों का दास बनू इस पूजक की एक एक रग का भरतार तुम्हारे हाथों में सब सौप दिया इस जीत तुम्हारे हाथों में जब जब रहाए हाथों में जब जब रहाए हाथों में जब संसार का कैदी बनू निशकाम भाव से करम करूं फिर अन्त समय में प्राण तजू निराकार तुम्हारे हाथों में सब सौप दिया इस जीत तुम्हारे हाथों में मुझ में तुझ में बस भेद यही मैं नर हूँ तुम नारायन हो मैं नर हूँ तुम नारायन हो मैं हूँ संसार के हाथों में संसार तुम्हारे हाथों में सब सौप दिया इस जीत तुम्हारे हाथों में ओम नमो भगवते वासु देवाए भक्त जनों जब जब भक्तों पर भीड पड़ी है तब तब श्रीहरी विश्नु जी ने अलग अलग रूपों में अवतार धारन कर भक्तों को पापों संतापों से मुक्त किया है उनके प्रमुक अवतार हैं भक्तों मज्य अवतार वरा अवतार पूर्म अवतार नर्सिंग अवतार परशुराम अवतार वामन अवतार राम अवतार वतक्रिश्न अवतार परन्तु आज मैं आपको उनके मोहिनी अवतारों की दो प्रमुक संगीत मैं कताएं सुनाने जा रहा हूँ जिससे आपको ग्यात होगा कि क्यों और कैसे श्री हरी विश्नु जी ने मोहिनी अवतार धारण किये और कैसे देवों का रक्षन किया तो एक बार बड़ी श्रद्धा के साथ प्रेम से बोलिए बोलिए श्री हरी विश्नु नारायन भगवान के ओ नमो भगवती वासु दीवाई नमगा कैसे श्री हरी ने मोहिनी का रूप धारा मोहिनी के रूप ने तो भगतों को अपने तारा कैसे श्री हरी ने मोहिनी का रूप धारा कैसे श्री हरी ने मोहिनी का रूप धारा पहली कथा सागर मन्थन की है भगतों देव और दानव मिलकर सागर मन्थन कर रही मन्थन से चोधै रतनों के साथ साथ वैद धन्मंत्री अम्रित कलश भी लेकर निकली जिसे पाने को देव और दानव आपस में भिड़ गए थे भकतों दानव अधिक बल्चाली थे सो अम्रित कलश लेकर भाग निकले सभी देवी देवता श्रीहरी नारायन की शरण में आए और अम्रित कलश वापस लाने की गुहार करने लगे भला आपने भकतों की बुकार देवा नारायन कैसे न सुनते और होने मन ही मन एक युती सोची है श्रीहरी नारायन विपदा हरो हमारी अम्रित कलश वापस हम है शरण तुमारी हमको तो आपका ही हे हरी तो है साहारा कैसे श्रीहरी ने मोहिनी का रूपधारा भगवान श्रीहरी नारायन ने मोहिनी का स्वरूप धारण किया भकतों और पहुँच गए असुरों के सन्मुख उनके अतुलित सौंदर्य को देखकर सभी असुर कामातुर होकर उससे विवा करने हे तुम लालाईत को उठे मोहिनी रूपी श्रीहरी ने कहा जो उनकी ताल से ताल मिलाकर नित्य करेगा वो उसी के संग विवा करेंगी सारे असुर अमरित कलश को भूल उनकी ताल में ताल मिलाकर नित्य में मगन होगे भकतों और इसी में अवसर देखकर मोहिनी रूपी श्रीहरी विष्णु ने अमरित कलश भूल उठाया और अंतरध्यान होगे तथा देवों के संग प्रकट होकर उन्हें अमरित मान करा उन्हें अमरत को प्रधान किया मोहिनी बने नरायन असुरों को थान चाया अमरित कलश उठाया देवों को था पिलाया मोहिनी के रूप ने ही सभी देवों को था तारा कैसे श्रीहरी ने मोहिनी का रूप धारा मोहिनी अवतार की दूजी पावन कथा भगवान शिव से सम्मंदित्ते बक्तों दैत के भसमा सुर ने भगवान शिव का कठोर तप किया और जब भगवान शिव उसे वर्दान देने आए तो पहले तो उसने अमरत्व का वर्दान मांगा जब भगवान शिव ने इसे नीती सोरूप न बताया तब उसने वर्दान मांगा धे भोले नार मैं जिसके सिर पर हाथ धरूँ वो तत्काल भस्म हो जाए भोले शंकर तो भोले हैं बक्तों तत्काल प्रभाव से तथास तु कह दिया जैसे ही ततास तो कहा तो वो असुर अपने वर्दान को प्रमारित करने है तू भगवान शिव के सिर पर ही हाथ धरने के लिए उनके पीछे पीछे भागा भगवान भोले शंकर आगे आगे भाग रहें और असुर पीछे पीछे भगवान भुले नात भाग कर श्री हरी की शरण में आये और अपने प्राणों की रक्षा की गोहार करने लगे भसमा असुर से बच के विश्नु शरण में आये भसमा असुर से बच के विश्नु शरण में आये भोले शिब को तो बचाने मोहिनी का रूप धाये भोले शिब को तो बचाने मोहिनी का रूप धाये गए भसमा सुर के सन्मुख शिब का बने साहारा कैसे शिरी हरी ने मोहिनी का रूप धाया भसमा सुर मोहिनी का अतुलित सौंदर्य देखकर ध्रमित हो गया वक्तों और उससे विवार करने हे तू आतुर हो गया मोहिनी रूपी शिरी हरी ने कहा कि यदी वो उसकी ताल में ताल मिलाकर निट्टि कर सकता है तभी वो उससे विवार करेंगी असुर ततकाल तयार हो गया फिर क्या था जैसे जैसे मोहिनी नाचती असुर उसका अनुसरन करता रहता नाचते नाचते मोहिनी ने अपना हाथ अपने ही सर पर रखा भक्तों असुर ने भी उनका अनुसनन करते हुए वैसा ही किया और भगवान शिव के अवदार के अनुसार अपने सिर पर हाथ देई वो तद्काल प्रभाव से भस्म हो गया और इस तरहे भगवान श्रीहरी के मोहिनी स्वरूप ने भगवान शिव शंकर के प्राणों की रक्षा करी भगवान भोले शंकर ने श्रीहरी नारायन के चरणों में नत्मस तको उनकी जैजेकार करी तो आप भी भक्तों बगवान श्रीहरी नारायन की जे जे कार कीजी बोलिये बगवान श्रीहरी विश्नु नारायन की ओ नमो भगवतिये वासु देवाई नमो मोहिनी का रूप धर के पापी असुर संघारा शिवजी के प्राण राखे उनका बने सहारा शिवजी के प्राण राखे उनका बने सहारा चन्दन तिलक ने भगतों श्री हरी का नाम उचारा कैसे श्री हरी ने मुहिनी का रूप धारा ओम नमो भगवते वासु देवाई अपने भकत जनों के संकट क्षण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे पालन करता भगवान विश्णू जो इस स्रिष्टी के पालन करता है अपने भकतों की सदा पुकार सुनते है सदैव उनके सारे बिगड़े काम बनाते है और संकट के एक्षण में जब भी कोई भकत भकत परायन विश्णू भगवान को पुकारता है तो एक शण मातर का विलंब किये बिना भी दोड़े चल कर आते हैं और अपने भकत को संकट से उबारते हैं तो आए भकत जनों गज और ग्राह के इस पावन कथा को सुनते हैं जिसमें आप देखेंगे एक ऐसे भकत ने एक बार पुकारा और भगवान दोड़े चले आए करू मैं विष्णू का गुणगान करू मैं विष्णू का गुणगान जब भकतों पे संकट आया दोर किये भगवान करू मैं विष्णू का गुणगान करू मैं विष्णू का गुणगान करू मैं विष्णू का गुणगान एक गज राज था सुन्दर वो रहता परवत उपर प्रेम करते थे जिससे सभी जंगल के जानवर प्रेम करते थे उससे सभी जंगल के जानवर जुंड के बीच में चलता मस्ती में जूमता रहता विष्णू का परमभत वो सदा नारायन कहता विष्णू का परमभत वो सदा नारायन कहता जंगल के सारे जीवों का करता था सम्मान करू मैं विष्णू का गुणगान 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 वो भोला भाला गजराज भगवान विश्णु का परम भक्त था दिन में खेलता खाता मस्त रहता और सुबह शाम आठो याम भगवान विश्णु को याद करता रहता था भगवान विश्णु को वो अपने पिता के समान मानता था एक दिन वो भोला भाला गजराज अपने दोस्तों के साथ एक सुन्दर से सरोवर की नस्दीक जा पहुचा और सभी साथियों के साथ उस सरोवर में उतर कर पानी पानी खेलने लगा वो सब अपनी सूंड में पानी भरते और एक दूसरे पर फैंक कर बड़े मजे से खेल रहे थे जुंड के सारे हाथी एक दूजे के साथी खेल रहे पानी पानी शाम थी बड़ी सुहानी सुंड में पानी लेके एक दूजे पे फैंके ग्राहने गज के पाउं को घसीता मुह में लेके गज का पाउं जब ग्राहने पकड़ा हुए सभी परिशान करू मैं विश्णों का गुणगान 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 एक बड़ा ही सुंदर गंधर्व जो देवल रुशी के शाप से तालाब में मगरमच बन गया था वो मगरमच गजराज का पैर पकड़ लेता है और पैर पकड़ कर गहरे पानी में खैचने लगता है जिसे देखकर हाथियों का जुणड परिशान हो जाता है मगर चुकी पानी बहुत गहरा होता है इस वज़ा से चाह कर भी कोई ग्राह की मदद नहीं कर पाता है ग्राह और गज के बीच धमासान लड़ाई होती है मगर ग्राह गज का पैर छोड़ने का नाम नहीं ले रहा होता है वो बल पुर्वक गज को पानी के अंदर खीचता है और गज का आत्म विश्वास और बल धीरे धीरे जब चबाब देने लगता है तो वो हरी को पुकारता है ग्राह ने जोर लगाया पाव में दात गड़ाया हाथी के बहते लहू को वो पी कर प्यास बुझाया ग्राह और गज के बीच में युद्ध हुआ बड़ा भयंकर पी के गज राज के खून को ग्राह बन गया ताकतवर श्री हरी को तब गज ने पुकारा संकट में थे प्राण करू मैं विश्णों का गुणगान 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 ग्राह और गज के बीच बहुत ही भीशन लडाई होती है ये लडाई छै महीनों तक चलती है ग्राह दिनों दिन गज का खून पीकर ताकतवर होता जाता है और खून बहने से गज राज कमजोर होता जाता है अंतने गज राज को जब ऐसा महसूस होने लगा कि वो इस युद्ध को नहीं जीत पाएगा और वो मारा ही जाएगा तो वो भक्त वच्सल भगवान विश्नु को करुणा भाव से पुकारता है और आगे क्या होता है प्राण संकट में पाकर गज ने विश्नु को पुकारा विश्नु जी दोडे आए चक्र से ग्राह को मारा ग्राह गंधर्व बन गया हरी की शरण में आया हरी को पिछले जनम की वो सारी बात बताया दोनों को वे कुंथ मिले विश्नु ने दिया वरदान करूँ मैं विश्नु का गुणगान करू मैं विश्नु का गुणगान भक्त वत्सल भगवान भक्त के मन की बात जानते हैं और भला भक्त जब संकट में हो और भगवान को फुकारे तो भगवान कैसे नहीं आते और इस कथा के लेखक पंडित संजेतिवारी कहते हैं कि अपने भक्त जनों के संकट शन में दूर करे ओम जै जगदीश हरी ओम जै जगदीश हरी